Hello and welcome to the Polity Weekly Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के पॉलिटी के इस current affairs सेशन में हम 13 से लेकर 19 मई तक के पॉलिटी के सेक्शन में जो करंट की घटनाएं रही उस पर डिस्कशन करने वाले हैं। 12 मई तक के जो भी फर्स्ट से ट्वेल्थ मई तक के current affairs रहे पॉलिटी सेक्शन से, वो हमने लास्ट जो वीक था उसमें डील कर लिया था। अब इस वीक का हम डील करने वाले हैं। इस वीक काफ़ी नेशनल और इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स हुई हैं, उन पर हम नज़र डालेंगे और एक आध जो न्यूज़ आज की है वो हिस्ट्री से भी रिलेटेड है। तो चलिए सबसे पहले हम न्यूज़ की हाइलाइट्स देख लेते हैं, न्यूज़ एट अ ग्लांस कि क्या क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ रही पिछले वीक। सबसे पहली न्यूज़ है आपकी हिस्ट्री से related. Archaeological survey of India द्वारा राखीगढ़ी में उत्खनन किया गया, जिसमें हमको कुछ इंपॉर्टेंट साक्ष्य मिले हैं, उस न्यूज़ को कवर करेंगे। दूसरा, राजीव कुमार को मुख्य चुनाव आयुक्त, तो हमें मिले हैं 25वें और नए मुख्य चुनाव आयुक्त जिनका नाम है राजीव कुमार। तीसरी न्यूज़ इंटरनेशनल अफेयर्स से है। फिनलैंड और स्वीडन ने औपचारिक रूप से नाटो गठबंधन में शामिल होने के लिए आवेदन किया है। तो फिनलैंड, स्वीडन ये दो यूरोपीय देश हैं जिन्होंने नाटो में फॉर्मली अप्लाई किया है इंक्लूड होने के लिए, ठीक। और यूएई और फ्रांस में दो नए राष्ट्र प्रमुखों की नियुक्ति हुई है। यूएई में शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान वहाँ के नए प्रेसिडेंट नियुक्त हुए और वहीं फ्रांस में एलिजाबेथ बॉर्न वहाँ की नई प्रधानमंत्री नियुक्त की गई हैं। एंड लास्टली इंडिया में भी एक नए चीफ मिनिस्टर की एक स्टेट में नियुक्ति हुई जिनका नाम है माणिक साहा, ठीक है। तो इस न्यूज़ को हम कवर करते हैं एक एक करके। सबसे पहले हिस्ट्री की रिलेटेड न्यूज़ जो कि राखीगढ़ी से संबंधित है। तो भाई हम जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता भारत की सबसे पहली नगरीय सभ्यता थी और उसमें कई सारे ऐसे स्थल हैं जो भारत के खासतौर पे उत्तर पश्चिमी हिस्से में पाए गए हैं। कश्मीर से लेकर के महाराष्ट्र तक जो उत्तर पश्चिम भारत है, जिसमें क्रम से अगर आप देखें तो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र, इस पूरे बेल्ट में आज तक के कई सारे एक्सकेवेशन एएसआई द्वारा कराए जा रहे हैं। एएसआई मतलब भारत का पुरातात्विक विभाग, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो क्रमबद्ध तरीके से आपने कई बार ऐसा सुना होगा कि कोई नया स्थल मिला या पुराने किसी रिकग्नाइज स्थल में कुछ नए अवशेष मिले जिससे हमको इस पर्टिकुलर सभ्यता की जानकारी ज़्यादा बेहतर तरीके से मिल सके, ठीक है। क्योंकि आप जानते होंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता एक आद्य ऐतिहासिक कालीन सभ्यता है, प्रोटो हिस्टोरिक एज की सभ्यता है भारत में। प्रोटो हिस्टोरिक एज की सभ्यता है, इसका मतलब ये कि हमारे पास इस सभ्यता के बारे में कुछ भी लिखित साक्ष्य नहीं है, नो रिटन एविडेंसेस।
जो कि इस समय के इनके रहन सहन, खान पान, लाइवलीहुड, Economy, पॉलिटी को प्रमाणित कर सके। इस वजह से सिंधु घाटी सभ्यता की हमारे पास जितनी जानकारी है वो सिर्फ एक खुदाई में मिली चीज़ों पर निर्भर है। हमने अनुमानित, अनुमानित एक इतिहास बना रखा है, लेकिन जैसे ही जैसे ही और खुदाई के ज़रिए हमें नई नई चीज़ें पता चलती हैं तो इतिहास में कई और मोड़ आते हैं। तो इसलिए आप इस पर मरा-, नज़र बनाए रखें कि कौन सा नया सिंधु घाटी सभ्यता कालीन स्थल खोजा गया या वर्तमान स्थल से कौन से नए साक्ष्य मिले और उनका क्या इम्पोर्टेंस है। ठीक है, तो हम बात करते हैं राखीगढ़ी की। तो राखीगढ़ी जो है आप जैसे यहाँ पर देख पा रहे होंगे थर्ड लाइन में, ये भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा हड़प्पा स्थल है। मतलब अगर आप एरिया वाइज देखें तो Rakhigarhi is the biggest Harappa site और ये वर्तमान में जो हिसार डिस्ट्रिक्ट है हिसार में स्थित है। मतलब आप स्टेट तो समझ गए होंगे हरियाणा। राखीगढ़ी भारत के हरियाणा राज्य के हिसार डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। और अगर हम रिवर की बात करें तो ये घाघर हकरा एक्सिस पर स्थित है, यानी कि घाघर और हकरा नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, हरियाणा में हिसार जिले में घाघर हकरा नदी के तट पर ये राखीगढ़ी स्थित है। ये जितने भी सिंधु घाटी के सभ्यताकालीन स्थल है उसमें एरिया वाइज सबसे बड़ा है। ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। एक पूरी तरह से प्लान्ड सिटी है राखीगढ़ी और इस प्लान्ड सिटी में आपको बनावली जैसे बहुत ज़्यादा अंडर डेवलप्ड चीज़ें नहीं मिलेगी, जबकि हड़प्पा मोहनजोदारो जैसे बहुत ज़्यादा डेवलप आपको टाउन प्लानिंग मिलती है। यहाँ पे आपको ड्रेनेज सिस्टम मिलते हैं, पेव्ड रोड्स मिलते हैं, ठीक है, पक्की सड़कें मिलती हैं। उसके अलावा ग्रेनरीज यानी अन्नागार मिलते हैं। यहाँ पे हमको गोल्ड फाउंड्री भी मिली है, ठीक है, और उसके अलावा कई तरह के जो ऑर्नामेंट्स, ब्रॉन्ज और टेराकोटा की चीज़ें वो मिली हैं। ठीक है, एएसआई काफ़ी वक्त से यहाँ पर खुदाई करवा रहा है। ख़ासतौर पर आप नाम याद रखेंगे अमरेंद्र नाथ का। एएसआई के जो अमरेंद्र नाथ हैं उनके डायरेक्शन में राखीगढ़ी की खुदाई चल रही है। जैसे हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं ना कि कहाँ की खुदाई किसके नेतृत्व में चली, जैसे हम हड़प्पा दयाराम साहनी पढ़ते हैं, राखल दास बनर्जी का नाम पढ़ते हैं, गोपाल मजुमदार का नाम पढ़ते हैं, वैसे ही राखीगढ़ी के संदर्भ में आप अमरेंद्र नाथ का नाम याद रखेंगे। ये 2000 पहले के टाइम से इन्होंने ये सारे नेतृत्व में ये खुदाई को स्टार्ट करवाया था। और अभी हमको इसमें ब्रेक थ्रू ये मिला है कि हमें बहुत बड़ी मात्रा में वहाँ से कुछ इम्पॉर्टेंट एविडेंसेस मिले। एविडेंस के तौर पर हमें सोने के आभूषण मिले, टेराकोटा यानी मिट्टी के खिलौने मिले और हजारों मिट्टी के बर्तन भी और मोहरें भी प्राप्त हुई हैं। ठीक है, अगर मैं एक पिक के तौर पर दिखाऊं तो ये जो लेटेस्ट एक्सकेवेशन है उसकी ये पिक आप है ये जो है देख सकते हैं। ठीक है, बहुत सारे मिट्टी के बर्तन मिले हैं, नर कंकाल मिले हैं। देखो यहाँ पे पहले भी ना नर कंकाल मिले हैं, उसके डीएनए टेस्टिंग की भी बात की जा रही है। ठीक है, जो पहले के नर कंकाल मिले हैं वो एविडेंस पहले के हैं, ठीक है। और उसके अलावा मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के खिलौने, मोहरे और सोने के आभूषण बहुत बड़ी मात्रा में राखीगढ़ी से प्राप्त हुए हैं। तो क्या होता है, कुछ भी चीज़ रिसेंट फाइंडिंग में करंट की इंपॉर्टेंट हो जाती है हिस्ट्री की, तो हिस्ट्री का वो वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके थ्योरी के लिए। इसलिए राखीगढ़ी की खोज किसने की, राखीगढ़ी कहाँ पर है, कौन से ज़िले पर है, कौन से राज्य में और कौन सी नदी के तट पर है, ये ध्यान में रखेंगे। और ये सबसे बड़ी साइट है, ये भी ध्यान में रखेंगे, ठीक है, फाइन, ठीक। तो राखीगढ़ी का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। सन 2020 में बजट भाषण के दौरान केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा घोषित भारत के पांच प्रतिष्ठित जो स्थल थे उनमें से एक राखीगढ़ी को इनलिस्ट किया गया। फाइन, तो ये कुछ बातें आपको याद रखनी है राखीगढ़ी में हुए रिसेंट एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के उत्खनन से संबंधित। क्लियर। राखीगढ़ी हाईलाइटेड रहा तो राखीगढ़ी की जानकारी हिस्ट्री में आप ले लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में, या मैं कहूँ नेक्स्ट पॉइंट पर हम आते हैं। इंडिया में एक नई इंपॉर्टेंट नियुक्ति हुई है राष्ट्रीय पदों में और वो है नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर। हमें मिले हैं नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो इस पद पर 25वीं नियुक्ति है और उनका नाम है श्री राजीव कुमार। ठीक है, तो इंडिया के new CEC chief election commissioner हैं राजीव कुमार। इसके पहले सुशील चंद्रा इंडिया के सीईसी थे, इनके रिप्लेसमेंट के तौर पर ये आए हैं। राजीव कुमार इससे पहले इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया थे और सुशील चंद्रा के बाद ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने। ठीक है, तो ध्यान में रखना है इसके पहले ये कैसे सर्व कर रहे थे, चुनाव आयुक्त के रूप में, अब ये मुख्य चुनाव आयुक्त बन गए। तो ध्यान क्या रखेंगे, 25वें नंबर के किसकी जगह है, सुशील चंद्रा। इसके पहले किस पद पर थे, इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया के पद पर। ठीक है, अगर आप तस्वीर देखना चाहते हैं तो ये है श्री राजीव कुमार, इंडिया के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त। ठीक है, तो ये तो ही डायनेमिक पार्ट। अब हम इसका स्टैटिक पार्ट को देखते हैं। जाहिर सी बात है जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर की नियुक्ति होती है तो फिर कौन सा आपका पॉलिटी का सेक्शन हाईलाइट होता है, होता है इलेक्शन कमीशन और उससे जुड़े दूसरे प्रावधान। तो जब आप कोई ऐसे न्यूज़ पढ़ते हैं तो उसकी थ्योरी को एक बार नज़र ज़रूर फेर लें। तो भाई इलेक्शन कमीशन के ऊपर कुछ चीज़ें जो आपको हमेशा ध्यान में रखनी है अगर ऐसी न्यूज़ आती है तो वो ये कि इलेक्शन कमीशन क्या है, इलेक्शन कमीशन संविधान के किस भाग में, किस अनुच्छेद में लिखा गया है, और अगर एक आयुक्त की नियुक्ति हुई है तो आयुक्त के अलावा और कितने सदस्य होते हैं, ठीक है, इनका कार्यकाल क्या होता है, ये कुछ बातों को आपको ध्यान में रखना है। तो सभी जानते हैं, फिर भी मैं एक दोहरा देती हूँ कि जो इलेक्शन कमीशन है ये भारत में निर्वाचन संबंधित जो भी प्रावधान है वो संविधान के भाग चौदह में, सॉरी भाग पंद्रह में दिए गए, भाग पंद्रह में दिए गए। और आर्टिकल की बात करें तो 324 से तीन ए तक के जो आर्टिकल है वो इलेक्शन से रिलेटेड आपको मिलते हैं। 324 से 329 है पार्ट 15 इलेक्शन ऑफ इंडिया। ठीक है, इसी में पूरी संरचना, इनके कार्य, कार्यकाल, हर चीज का मेंशन इन्हीं आर्टिकल्स के बीच में है। ठीक, अगर हम इस इलेक्शन कमीशन की संरचना की बात करें तो इसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और दूसरे इलेक्शन कमिश्नर। देखिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया हम जानते ही हैं कि इंडिया में लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, विधानसभा, इन सब के चुनाव को कंडक्ट करवाता है और उससे जुड़े जितने भी मैनेजमेंट मैनेजरियल एक्ट्स होते हैं, जैसे कि चुनाव की तिथि जारी करना या फिर आचार संहिता लगाना या फिर चुनाव चिन्ह जारी करना, ये सारे काम जो एक चुनाव को कंडक्ट करने से रिलेटेड होते हैं वो पूरा कंडक्ट करवाता है। लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, राष्ट्रपति, इनके चुनाव को कंडक्ट कराना ये मेन काम है। ठीक है, अब इसकी संरचना में ऐसा है कि संविधान में कहीं ये निश्चित रूप से नहीं लिखा गया कि इसमें कितने सदस्य होंगे, लेकिन फिलहाल की अगर हम स्थिति देखें तो इसमें टोटल थ्री मेंबर्स होते हैं, जिसमें से एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और बाकी दोनों जो होते हैं इलेक्शन कमिश्नर्स कहलाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, राजीव कुमार पहले इलेक्शन कमिश्नर थे तो तीन सदस्य में वो पहले से ही शामिल थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जैसे ही पदच्युत हुए तो ये मुख्य चुनाव आयुक्त बन गए। ठीक है, तो कुल मिलाकर इसमें थ्री मेंबर्स होते हैं, एक सीईसी और बाकी दो ईसी, इन्हें इलेक्शन कमिश्नर। ठीक, और ये तीन ही होंगे, ये ऐसा संविधान में तय नहीं, ये भी ध्यान रखें। ये जो तीनों ही व्यक्ति होते हैं, ये तीनों ही पद होते हैं, इनका पद सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के समकक्ष होता है। मतलब जो रैंकिंग सुप्रीम कोर्ट के जजेस की होती है वही रैंकिंग इन इलेक्शन कमिश्नर्स की होती है। चाहे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात कर ले आप या बाकी दोनों इलेक्शन कमिश्नर की बात करें, इनका सेम रैंक होता है जो सुप्रीम कोर्ट के जज का होता है। ठीक है, और इनका जो कार्यकाल होता है वो होता है सिक्स इयर्स या sixty five years of age, इसमें से जो भी पहले हो। मतलब यदि ये पद पे आ गए और छह साल का कार्यकाल पूरा हो गया लेकिन अभी ये पैंसठ वर्ष के नहीं हुए तो वो रिटायर हो जाएंगे, लेकिन इनके कार्यकाल के दौरान ही यदि ये पैंसठ वर्ष के हो गए तो वो पैंसठ वर्ष के होते ही रिटायर हो जाएंगे। तो ये मैक्सिमम सेंट्रल लेवल के जितने आप संवैधानिक पद देखते हैं उसमें आपने यही कार्यकाल देखा होगा, छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की एज। ठीक है, तो ये इनका कार्यकाल है, ये ध्यान में रखें। तो संरचना में कितने सदस्य हैं, इनका रैंक क्या होता है, इनका कार्यकाल क्या है, ये आपको याद में रखना है। तीनों ही जो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं तीनों की रैंकिंग बराबर होती है। ठीक, तो भैया आपका डायनेमिक पार्ट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है कि कौन बने हैं नए इलेक्शन कमिश्नर या कौन है चीफ इलेक्शन कमिश्नर, कौन से नंबर के हैं, तो पच्चीसवें नंबर के हैं, किनको रिप्लेस किया तो सुशील चंद्रा को रिप्लेस किया, ये डायनेमिक पार्ट और उससे जुड़ा ये आपका स्टैटिक पार्ट। ठीक है, समझ में आई बात। चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज पर।
अगली न्यूज़ आपकी इंटरनेशनल अफेयर्स से रिलेटेड है और अगेन रूस और यूक्रेन युद्ध में जो नए नए मोड़ आ रहे हैं उसी में एक नया ट्विस्ट आता है। जब हम ये देखते हैं पिछले हफ्ते कि फिनलैंड और स्वीडन दो बहुत ही विकसित, दो बहुत ही ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हाई रैंक वाले देश नाटो की सदस्यता के लिए अप्लाई करते हैं। आप हेडिंग पढ़ पा रहे होंगे कि फिनलैंड और स्वीडन ने नाटो की मेंबरशिप के लिए फॉर्मली अप्लाई किया। यहाँ पे आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये उनका फॉर्मल एप्लीकेशन है। ये जो दोनों आप झंडे देख रहे हैं ये फिनलैंड और स्वीडन के हैं। और देखिए ब्राजील 18 मई 2022, 18 मई 2022 को इन दोनों ही देशों ने नाटो की सदस्यता के लिए औपचारिक रूप से अप्लाई किया है। ठीक है, अब देखिए ये वैश्विक सामरिक दृष्टि से एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, because विश्व भर में अगर एक सबसे इम्पॉर्टेंट राजनीतिक घटना हो रही है तो वो है रूस और यूक्रेन युद्ध। उसमें कुछ भी अगर कोई नई लीड्स होती है, उससे जुड़ा कोई भी ऐसा करंट का टॉपिक होता है तो वो इम्पॉर्टेंट हो जाता है इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए। और उससे जुड़े लोग, उससे जुड़ी जो भी कंट्रीज़ हैं वो सब भी हाईलाइटेड रहते हैं आपके current affairs में, इसलिए उनकी जानकारी आपको हासिल करनी रहती है। देखो ऐसा है कि फिनलैंड और स्वीडन, साथ में नॉर्वे, ये नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड जो तीनों है ना, हम उनको स्कैंडिनेवियाई देश कहते हैं, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, क्योंकि वहाँ पे पूरा स्कैंडिनेविया की पर्वत श्रेणी है। और ये तीनों ही देश हमेशा से ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में अग्रणी रहे, ठीक है, अपने विकसित अर्थव्यवस्था के लिए काफ़ी फेमस है। लेकिन हाँ, यहाँ की जनसंख्या बहुत कम है, यहाँ का क्षेत्रफल बहुत कम है, तो इसको इसलिए हमेशा से रूस से खतरा बना रहा। शुरुआत से इन लोगों ने कभी नहीं चाहा कि हम अपने सबसे बड़े पड़ोसी देश से कोई बैर लें। फिनलैंड और स्वीडन दोनों ने ही काफ़ी वक्त से नाटो से दूरी बनाए रखी। फिनलैंड के लिए एक अस्तित्व का सवाल था कह सकते हैं, क्योंकि वो रूस से बैर नहीं ले सकता था। और स्वीडन जो है उसकी जो नीतियां हैं काफ़ी कुछ रूस की नीतियों से मिलती जुलती थी, इसलिए भी वो रूस के खिलाफ खड़ा नहीं होना चाहता था। लेकिन अभी जो हालात चल रहे हैं, जहाँ पे ये दोनों देश भी देख रहे हैं कि किस तरह से रूस अपनी मनमानी करके यूक्रेन पर हमला कर रहा है और एक छोटे से देश को अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ने के लिए कितनी जद्दोजहद करनी पड़ रही है, इससे इनके मन में भी एक डर आ गया। तो अब ये लोग चाह रहे हैं कि वो सैन्य प्रोटेक्शन जो नाटो प्रोवाइड करता है वो इनको भी मिले, कि कल को अगर कुछ ऐसा होता है, रूस के खिलाफ कुछ ऐसा हो जाता है या रूस इनके ऊपर अपनी शक्ति का प्रदर्शन करता है, तो इनको किसी से तो सुरक्षा मिले। तो भाई फिनलैंड पहले अपने अस्तित्व को बचाए रखने के लिए नाटो से दूर था, तो स्वीडन की विचारधारा जो थी वो ज़्यादा रूस से मिलती थी। ये दोनों वजह से ये नाटो से दूर रहे। लेकिन अब ये इन्होंने इच्छा जताई कि हम नाटो में शामिल होना चाहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं यूक्रेन के ऊपर जो रूस ने अपनाया है अपनी नीति, इससे ये लोग स्तब्ध हैं। ठीक है, तो देखिए ऐसा है कि अगर ये नाटो को ज्वाइन करते हैं, इनकी सदस्यता एक्सेप्ट होती है, तो जो नाटो के सदस्य राष्ट्रों के लिए जो भी आपकी अनुसूचियां बनाई गई है उसमें एक अनुच्छेद पाँच है, एक आर्टिकल फाइव है, उसके तहत इनको सुरक्षा की गारंटी मिलेगी। मतलब इन लोग जो मेनली ज्वाइन कर रहे हैं ना, ये सिक्योरिटी की गारंटी के लिए ज्वाइन कर रहे हैं। ये आर्टिकल फाइव जो नाटो का है उसमें वो सुरक्षा की गारंटी प्रोवाइड करता है, और सुरक्षा की गारंटी का मतलब है कि सामूहिक रक्षा के सिद्धांत पर काम करना, जिसका तात्पर्य है एक या अधिक सदस्यों पर आक्रमण सभी सदस्य देशों पर आक्रमण माना जाएगा। मतलब ऐसा है कि यदि आप नाटो के सदस्य और उनमें से किसी एक देश पर आक्रमण होता है किसी देश द्वारा, तो सिर्फ वो देश नहीं, यदि वो देश नाटो का सदस्य है तो ये माना जाएगा कि सभी नाटो सदस्य देशों पर हमला हुआ है, तो उस पर्टिकुलर देश को बाकी सभी देशों से समर्थन मिलना तय है। ये सुरक्षा की गारंटी नाटो देता है कि अगर आप हमारे मेंबर बने तो हमारी सेना आपके तरफ से युद्ध लड़ेगी। मैं दोहराती हूँ, नाटो कहता है कि यदि आप हमारे मेंबर बने तो हमारी सेना, ये जो संयुक्त सेना है सभी देशों की, जो नाटो की सेना कहलाती है, वो आपका प्रोटेक्शन करेगी। आपके ऊपर हमला होता है तो ये माना जाएगा कि सभी नाटो सदस्य देशों के ऊपर हमला हो रहा है। ठीक है, तो बस इसी सुरक्षा की गारंटी के लिए ये लोगों ने नाटो में अप्लाई किया है। ठीक है, जैसे ही फिनलैंड, लेकिन आगे आप देखें ऐसा है कि ये शामिल तो हो गया, लेकिन या मैं कहूँ शामिल होने का एप्लीकेशन तो दे दिया, लेकिन ऐसा है कि इसने रूस से बहुत बड़ा बैर ले लिया है। जैसे ही फिनलैंड नाटो में शामिल होता है, रूस फिनलैंड सीमा पर और अधिक संख्या में रूसी सैनिकों की तैनाती करनी पड़ सकती है, क्योंकि अब फिनलैंड जो है करीब करीब तेरह, आप कह सकते हैं थर्टीन हंड्रेड किलोमीटर की आपकी जो बाउंड्री है वो शेयर करता है रूस पे, रूस से। तो अगर फिनलैंड तक नाटो की फौजें आ जाती है तो फिनलैंड को तो दिक्कत होगी रूस से, लेकिन रूस को भी दिक्कत होगी क्योंकि नाटो की एंट्री फिनलैंड और रूस की सीमा तक हो जाएगी। ठीक है, तो तलखियां वहाँ पे यूरोपीय देशों में बढ़ रही है, विचारधाराओं का युद्ध सिर्फ दो देशों के बीच नहीं रह गया और भी कई देशों के बीच में फैल चुका है। ठीक है, तो याद रखेंगे ये दो नए देश फिनलैंड और स्वीडन। तो इन दोनों ही देशों के राष्ट्र प्रमुखों ने ये आवेदन प्रस्तुत किया है। अगर हम फिनलैंड की बात करें तो जो फिनलैंड के प्रेसिडेंट हैं Sauli Niinisto, sorry S A U L double I, Sauli Niinisto, ये फिलहाल फिनलैंड के प्रेसिडेंट के पद पर हैं। इन्होंने आवेदन प्रस्तुत किया फिनलैंड की तरफ से। और स्वीडन की बात करें तो स्वीडन की जो तात्कालिक वहाँ पे भी प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है मैगडलेना एंडरसन, मैगडलेना एंडरसन, इन्होंने स्वीडन की तरफ से, तो स्वीडन के प्रधानमंत्री मैगडलेना एंडरसन और फिनलैंड के राष्ट्रपति सूली निनिस्टो, इन लोगों ने अपने देशों की तरफ से ये आवेदन प्रस्तुत किए। अब देखिए आगे क्या होता है, रूस किस हद तक इस पर रिएक्शन करता है, नाटो किस हद तक इनको सुरक्षा प्रोवाइड करता है और आगे क्या होगा वो तो आपको नज़र बनाए रखना होगा। बहरहाल नाटो का फिर से जिक्र आया है तो चलो हम इसकी बेसिक चीज़ें फिर से देख ही लेते हैं। नाटो के बारे में हम कई बार कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ मिसलिनियस पढ़ते ही आए हैं और नाटो की वजह से ही एक हम आप कह सकते हैं शुरुआत में तो ऐसा लग ही रहा था, खासतौर पर मीडिया रिपोर्ट्स में तो आपको ऐसे लगता था कि तीसरा विश्व युद्ध स्टार्ट होने वाला है और उसकी वजह तात्कालिक लग रही थी हमको नाटो। तो हम नाटो की जो बेसिक जानकारी आपके मतलब की उसको हम पढ़ते हैं। मैं एक विश्लेषणात्मक वीडियो अलग से बताऊंगी इसके हिस्ट्री और प्रेजेंट और फ्यूचर की पॉइंट्स को लेकर, लेकिन फिलहाल आपके लिए थ्योरेटिकल मतलब की जो बातें हैं नाटो से संबंधित हम उसको देख लेते हैं। ठीक है, तो हम जानते ही हैं कि नाटो का जो फुल फॉर्म है वो है North Atlantic Treaty Organisation. North Atlantic Treaty Organisation यानी कि उत्तरी अटलांटिक सागर के इर्द गिर्द जितने देश हैं उनके बीच में ये एक तरह की ऑर्गेनाइजेशन है जो बनाई गई है। अगर हम इसका मुख्यालय देखते हैं तो ये ब्राजील, बेल्जियम में इसका मुख्यालय है, जहाँ पे आपने देखा अभी आवेदन प्रस्तुत किया गया। इसमें कुल मिलाकर के 30 सदस्य देश हैं। जब ये बना था तब उस वक्त इनके जो मूल सदस्य यानी कि ओरिजिनल मेंबर्स थे वो थे Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, Portugal, United Kingdom और यूनाइटेड राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए। तो these were the initial original members of NATO. इसमें टोटल 30 मेंबर्स हैं, जिसमें ज़्यादातर आपको नॉर्थ अमेरिका के और यूरोप के कुछ देश मिलेंगे, जिसमें ख़ास तौर पर यूएसए जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा हावी रहता है। अभी जो मैं स्कैंडिनेवियाई देशों की बात कर रही थी, तीन, स्वीडन, फिनलैंड और नॉर्वे, इसमें से नॉर्वे जो है वो तो मूल सदस्य के रूप में शामिल है ही, पर फिनलैंड और स्वीडन जो है उन्होंने अप्लाई किया है अभी। ठीक है, अच्छा, उसके अलावा आप ध्यान रखें कि ये संघ का जो विचारधारा है, ये संघ को बनाए जाने की वजह क्या है, तो इसके लिए आप ये पहली लाइन पढ़िए। नाटो सोवियत संघ के खिलाफ सामूहिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और कई पश्चिमी यूरोपीय देशों द्वारा अप्रैल उन्नीस सौ उनचास की उत्तरी अटलांटिक संधि द्वारा स्थापित एक सैन्य गठबंधन है। एक्चुअली नाटो, जिसको हम नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, it is a military organisation, सैन्य गठबंधन है। ठीक है, किस संधि के तहत ये सैन्य गठबंधन बनाया गया? अटलांटिक संधि के तहत।
1949 में इस अटलांटिक चार्टर के तहत नाटो का गठन हुआ, जो कि एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है। उस टाइम जो हालात चल रहे थे कोल्ड वॉर के टाइम, तो सोवियत संघ से कई देशों को खतरा था, बस उसके खिलाफ ये नाटो का सैन्य गठबंधन हुआ। ये लोग जो हैं शांतिपूर्ण तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से सदस्य देशों को अपनी राजनीति करने देते हैं, लेकिन हाँ, ये सैन्य गठबंधन इस शर्त पे बना हुआ है कि कभी भी किसी सदस्य देश को अगर सेना की ज़रूरत पड़ती है और अगर सामरिक तरीके से, डिप्लोमेटिक तरीके से, राजनयिक तरीके से दो देशों के बीच के मामले सुलझते नहीं हैं, तो नाटो की सेना इसमें इंटरफेयर कर सकती है। अगर वो सदस्य, वो देश नाटो में शामिल है तो फिर नाटो की सेना का भी इस्तेमाल वो उसमें कर सकता है। ठीक है, तो कुल मिलाकर की बनाई गई थी सोवियत संघ के खिलाफ, तो आप समझ सकते हैं कि रूस इतना रुष्ट क्यों हो रहा है, रूस इतना नाराज़ क्यों हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा क्योंकि इसमें सदस्य ज्वाइन हो रहे हैं तो उतना ही ख़तरा रशिया के लिए बढ़ता जा रहा है, क्योंकि नाटो का ऑर्गेनाइजेशन बनाया ही गया था अर्स्टवाइल यूएसएसआर के जो भी आपके एट्रॉसिटीज़ थी, या मैं कहूँ यूएसएसआर के बिगड़ते जो भी हालात थे, उसका जो असर आसपास के यूरोपीय देशों पर पड़ रहा था, उसी से सुरक्षा प्रोवाइड करने के लिए नाटो का फॉर्मेशन हुआ था। अब ये नाटो का विस्तार अमेरिका के कहने पे यूरोप के बहुत सारे देशों में हो रहा है। इससे ऐसा हो जा रहा है कि जो दो पोल्स थे इंडिया वर्ल्ड में, रशिया और यूएसए, उसमें ये जो यूएसए का पोल है वो थोड़ा ज़्यादा अपनी पकड़ को बैठाता जा रहा है और वो बिल्कुल दूसरे पोल के पास पहुंच गया और इस वजह से रशिया जो है वो इस तरह की प्रतिक्रियावादी नीतियाँ अपना रहा है। जो जो देश नहीं है शामिल, उनका ये कहना रशिया की कि आप शामिल मत हो, आपको हमसे कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन जो दूसरे देश हैं वो देख रहे हैं कि रशिया इतनी बड़ी ताकत है और अगर मान लीजिए कल को कुछ भी होता है तो हमारे पास रशिया के ख़िलाफ़ कुछ भी नहीं है, और इसलिए वो लोग नाटो के सदस्य बन रहे हैं। हालांकि नाटो में अभी तक की कोई ऐसी कंट्रोवर्सी हुई नहीं है, क्योंकि नाटो मैंने कहा ना कि एक शांतिपूर्ण तरीके से, लोकतंत्रात्मक तरीके से काम करने पे बिलीव करता है और इसने हमेशा ही तब एक्शन लिया है जब कहीं दूसरा देश कोई सा ज़्यादती कर रहा है नाटो देशों के खिलाफ। ठीक है, तो ये तो खैर बात थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू की हुई। आपको इसमें जो फैक्ट्स ग्रैब करना है वो ये है कि बना कब था, किस संधि के तहत बना था, क्यों बना था, इसका मुख्यालय कहाँ है, इसमें फिलहाल सदस्य कितने हैं और इसमें ओरिजिनल मेंबर्स कितने थे। ठीक, क्लियर? तो दैट इज़ इट. ये जुड़ी आपको इन्फॉर्मेशन को ध्यान रखना है। अब फिनलैंड और स्वीडन का नाम आया ही है, तो मैंने कहा एक तो राष्ट्र प्रमुखों के नाम आप याद रखना जो मैंने आपको बताया, इनकी राजधानियाँ भी याद रखिए। फिनलैंड की राजधानी क्या है? हेलसिंकी। स्वीडन की राजधानी क्या है? स्टॉकहोम। तो जो भी और दिगर जानकारियाँ, जो भी देश न्यूज़ में आते हैं उनकी जो भी दिगर जानकारियाँ हैं उसको भी आप अपने नोट्स के लिए प्रिपेयर करते जाएं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं फिर हम अपनी अगली न्यूज़ पर। अब आ जाती है कुछ simple simple straight forward news जो कि नियुक्ति से संबंधित है। आप जानते हैं कि पिछले ही हफ्ते 13 मई सन 2022 को यूनाइटेड अरब अमीरात यानी यूएई के उस वक्त के जो इनकम्बेंट प्रेसिडेंट थे शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान, उनका तिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया। सबने पढ़ी सुनी ये न्यूज़। तेरह मई 2022 को शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान जो कि यूएई के नए उस वक्त इनकम्बेंट प्रेसिडेंट थे, उनका तिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया। ठीक है, तो शेख खलीफा जो थे पिछले चार बार से वहाँ के प्रेसिडेंट थे। ठीक, लास्ट वो जो इलेक्ट हुए थे या लास्ट जो अपॉइंट हुए थे वो सन 2019 में अपॉइंट हुए थे। तो एक वैश्विक दृष्टि से एक बहुत ही बड़ी क्षति थी। आप जानते हैं कि इनकी मृत्यु के पर बाद पूरे विश्व में सभी देशों के राष्ट्र प्रमुखों ने इनकी मृत्यु पर शोक, औपचारिक शोक जताया। यूएई में 40 दिनों का शोक रखा गया था और साथ ही साथ उनके जितने फ्रेंड नेशन है, जैसे खुद इंडिया में भी आपने सुना होगा कि इंडिया में भी एक दिन का राज-, राष्ट्रीय शोक मनाया गया। सभी प्रमुख इमारतों पर जो तिरंगा झंडा है वो आधा झुकाया गया और एक दिन के लिए कोई भी सरकारी मनोरंजन के कार्यक्रम नहीं किए गए। तो in in we also like expressed our grief towards the incident which happened. Fine, तो ये चीज़ भी काफ़ी हाईलाइटेड थी, सबने सुना पड़ा होगा। आगे जो आपको न्यूज़ में यहाँ पे ध्यान में रखना है वो ये कि अब वो जो राष्ट्रपति हैं उनकी तो मृत्यु हो गई, तो वहाँ पे कोई नए राष्ट्रपति नियुक्त होंगे, तो हम उस नियुक्ति से संबंधित न्यूज़ पढ़ रहे हैं। तो यूएई में शेख खलीफा के जगह पे शेख मोहम्मद बिन जायद नए राष्ट्रपति बने। ठीक है, ध्यान में रखना, आपको ऐसा लग रहेगा मैम मैम बिन जायद अल नहयान सेम सेम वर्ड है। देखो ये शेख मोहम्मद है जो नए राष्ट्रपति बने और जिनकी मृत्यु हुई उनका नाम है शेख खलीफा। यहाँ से आप नाम याद रखना, शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान, उनकी मृत्यु हुई। शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ये नए राष्ट्रपति बने हैं जिनका आप यहाँ पे पिक देख पा रहे हैं। ठीक है, तो ऐसा है कि इनकी मृत्यु के बाद राजकीय शोक के दौरान वहाँ पे देश के जो सात शेख शासक हैं, यूएई के सेवन प्रोमिनेंट वहाँ के शेख रूलर्स हैं, इन लोगों ने यूएई की जो कैपिटल है अबू धाबी, वहाँ पे एक पैलेस है जिसे हम कहते हैं अल मुशरिफ पैलेस, वहाँ पे एक बैठक आयोजित हुई थी जिसमें उन्होंने इनका नाम फॉरवर्ड किया। ठीक है, तो शेख खलीफा के जगह शेख मोहम्मद का जो नाम है यूएई के सात शेख शासकों ने फॉरवर्ड किया। कहाँ फॉरवर्ड किया? अबू धाबी की एक मीटिंग में जो अल मुशरिफ पैलेस में आयोजित की गई थी। बस इसी के बाद शेख मोहम्मद जो हैं वो वहाँ के तीसरे राष्ट्रपति बनते हैं, थर्ड नंबर के राष्ट्रपति, क्योंकि पिछले चार बार से तो शेख खलीफा ही थे, तो अब ये थर्ड नंबर के राष्ट्रपति बनते हैं। ठीक है, ये इकसठ वर्षीय हैं और ये पहले से वहाँ के एक शेख हैं, या मैं कहूँ एक, अब जैसे कहते हैं ना शेख, शेख शासक हैं, ठीक है, तो इस वजह से ये एक प्रिंस हैं जिनको अब वहाँ का किंग बना दिया गया।
Fine, so that is it. ये कुछ चीज़ें याद रखें। अब जो स्टैटिक की बात है, भाई अबू धाबी वहाँ का कैपिटल है, आपको पता होना चाहिए। वहाँ पे जो भी प्रेसिडेंट है वो अपॉइंट किया जाता है, कोई आपका लोकतंत्रात्मक तरीके से आपका कोई चुनाव होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये इस पर्टिकुलर न्यूज़ में आपको डायनेमिक पोर्शन पर ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक। तो किन की मृत्यु हुई उनका नाम, कौन नियुक्त हुए उनका नाम, यूएई के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी, बस, ठीक है। चलिए फिर बढ़ते हैं हम आगे अगली न्यूज़ पे। बिल्कुल ऐसे ही एक दूसरे देश में भी एक राज प्रमुख की नियुक्ति हुई है, लेकिन वो प्रेसिडेंट नहीं है, वो है प्राइम मिनिस्टर, और वो देश है फ्रांस। फ्रांस में वहाँ पे एक नए प्रधानमंत्री की नियुक्ति हुई है जिनका नाम है एलिजाबेथ बॉर्न, जिनकी तस्वीर आप देख रहे हैं, यही है फ्रांस की नई प्रधानमंत्री एलिजाबेथ बॉर्न। और इनको नियुक्त किया है फ्रांस के अभी वर्तमान के जो राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन ने, ठीक है। तो ध्यान रखें, वर्तमान अगर आप फ्रांस के प्रमुखों की बात करें तो देखो फ्रांस में भी रिपब्लिक है ना, आपको मैंने पहले ही बताया था जब इमैनुअल मैक्रोन अभी फिर से राष्ट्रपति बने थे, वो न्यूज़ को भी हमने करंट में कवर किया था। तो फ्रांस एक रिपब्लिक है, वहाँ पर भी एक राष्ट्रपति भी होता है, एक प्रधानमंत्री भी होता है। राष्ट्रपति के रूप में वहाँ पर फिलहाल कौन है? इमैनुअल मैक्रोन। और प्रधानमंत्री, जैसे इमैनुअल मैक्रोन आए ना, तो ये तय था कि इनके टाइम पे जो प्रधानमंत्री थी, जहाँ पे आप नाम देख पा रहे होंगे जीन कॉस्टेक्स, जीन कॉस्टेक्स इसके पहले प्रधानमंत्री थे। इन्होंने इमैनुअल मैक्रोन का जैसे ही प्रेसिडेंटशिप के लिए फिर से इलेक्शन हुआ या मैक्रोन फिर से वो अपॉइंट हुए प्रेसिडेंट के रूप में, जीन कॉस्टेक्स ने इस्तीफा दे दिया। अब इन्होंने इस्तीफा दे दिया तो अब ये पद खाली हो गया प्रधानमंत्री का, तो इसके जीन कॉस्टेक्स की जगह पर ही एलिजाबेथ बॉर्न को अपॉइंट किया गया। ध्यान रखिए, इमैनुअल मैक्रोन राष्ट्रपति हैं, एलिजाबेथ बॉर्न जो है वो वहाँ की प्रधानमंत्री बनाई गई, और एलिजाबेथ बॉर्न ने अपने से पहले जीन कॉस्टेक्स की जगह ली है, क्योंकि इन्होंने इमैनुअल मैक्रोन के राष्ट्रपति बनते ही इस्तीफा दे दिया था, ठीक है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने नियुक्त किया एलिजाबेथ बॉर्न को। ये पद संभालने वाली ये दूसरी महिला प्रधानमंत्री, इससे पहले एक महिला प्रधानमंत्री हो चुकी है, ये सेकंड नंबर की वहाँ पे फीमेल प्राइम मिनिस्टर है। पिछली सरकार में अगर आप इनकी बात करें तो ये एक श्रम मंत्री यानी लेबर मिनिस्टर के रूप में कार्यरत थी, और अब वहाँ की वो प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है। ये कुछ चीज़ें। अब मुझे फ्रांस के बारे में मेरे ख्याल से उसकी राजधानी डिस्कस करने की तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फ्रांस कई बार से न्यूज़ में रहा, कई चीज़ों में मैंने पिछले दो तीन current affairs में फ्रांस का जिक्र किया है। तो भाई वहाँ का कैपिटल क्या है, वहाँ की करेंसी क्या है, इन चीज़ों की आप और जानकारी हासिल करिए आपकी थ्योरेटिकल जनरल नॉलेज के लिए। बाकी डायनेमिक पोर्शन के लिए ये न्यूज़ काफ़ी है। फाइन, चलिए बढ़ते हैं हम आज की आखिरी न्यूज़ पर एक और नियुक्ति, लेकिन ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर की नहीं, ये राष्ट्रीय स्तर की है। तो भाई माणिक साहा, माणिक साहा जो हैं ये त्रिपुरा के नए चीफ मिनिस्टर बनाए गए हैं। हमारे नॉर्थ ईस्ट के सेवन सिस्टर्स में से एक सबसे इम्पोर्टेंट देश त्रिपुरा, यहाँ पर उस टाइम के जो इस, इनके जस्ट पहले के जो इनकम्बेंट चीफ मिनिस्टर थे बिप्लब कुमार, इन्होंने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। ध्यान रहे, चाहे बिप्लब कुमार की बात करें चाहे माणिक साहा की बात करें, ये लोग बीजेपी के लोग हैं, ठीक है। बिप्लब कुमार ने इस्तीफा दिया तो ये मुख्यमंत्री का पद खाली हो गया था, बस इसी पद पर फिर माणिक साहा जो हैं वहां के नए मुख्यमंत्री बने। त्रिपुरा बीजेपी नेता माणिक साहा नए मुख्यमंत्री, किसकी जगह ली उन्होंने? बिप्लब कुमार की जगह ली, ठीक है। साहा ने त्रिपुरा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। He is the eleventh chief minister of Tripura. और ये वहां से राज्यसभा के पार्टी के सांसद हैं। मतलब अब ऐसा है कि अगर वो वहां पे चीफ मिनिस्टर बन गए तब उनको वहां पे किसी विधानसभा का सदस्य बनना होगा। वर्तमान इनकी स्थिति देखा जाए तो त्रिपुरा राज्य में, या आप कहूँ मैं त्रिपुरा राज्य से ये राज्यसभा के मेंबर हैं सेंट्रल पार्लियामेंट में। मतलब क्या कह रही हूँ मैं, ये एक सांसद है, राज्यसभा के सांसद है त्रिपुरा से। लेकिन अब क्योंकि ये मुख्यमंत्री अपॉइंट हो गए तो अब ये विधायक बनेंगे, तब इनका मुख्यमंत्री का जो पद है वो बना रहेगा। ये चीज़ हमने कई बार पढ़ी है जब हम काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पढ़ते हैं कि कोई व्यक्ति यदि मंत्री नियुक्त हो जाता है तो उसे छः महीने के अंदर अंदर उस राज्य या मैं कहूँ उस एरिया का कोई ना कोई सदस्य बनना पड़ता है। मतलब अगर वो राज्य स्तर पर कोई मंत्री नियुक्त होता है तो उसको विधायक बनना पड़ता है, अगर वो केंद्रीय स्तर पर कोई मंत्री नियुक्त होता है उसको सांसद बनना पड़ता है। ये व्यक्ति सांसद है, लेकिन क्योंकि ये मुख्यमंत्री बने हैं और राज्य स्तर के मंत्री बने तो इसलिए इनको विधायक बनना पड़ेगा। फिलहाल ये राज्यसभा के सांसद हैं त्रिपुरा से बीजेपी के, ठीक है। तो ध्यान में रखेंगे जो मैंने अभी थ्योरेटिकल बात बताई वो भी, और ये ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने त्रिपुरा के, ये डायनेमिक पोर्शन, ठीक है। सो that is it. इतनी ही चीजें थी जो मुझे आपके साथ आज की इस पॉलिटी वीकली current affairs में डिस्कस करनी थी। सारे अपॉइंटमेंट्स की एक पूरी लिस्ट बनाते जाइए आप, अभी नोट्स तैयार करते जाइए। लास्ट मोमेंट जब भी कोई एग्जाम होता है तो वो नोट्स आपको बहुत हेल्प करेंगे, फिर छांटने की, क्लासीफाई करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही साथ इन सभी चीज़ों के ज़रिए जो भी स्टैटिक पोर्शन हाईलाइट होता है, तो जब भी आप सब्जेक्ट पढ़ते हैं, जैसे हिस्ट्री, पॉलिटी, जो भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं, तो आपने न्यूज़ में जिन जिन शब्दों को, फैक्ट्स को, नाम को, जगहों को पढ़ा है, उन चीज़ों को थोड़ा ज़्यादा ध्यान देकर पढ़ें। ये समझें कि ये साल भर न्यूज़ में रहा तो हो सकता है इस पर से क्वेश्चन ज़्यादा बने। बस हमारा जो उद्देश्य इस पूरे सीरीज को चलाने का है वो यही है कि डायनेमिक पोर्शन से आप रूबरू तो हो ही और उसके नोट्स तो बनाते ही जाएं, लेकिन उसकी वजह से जो भी स्टैटिक पोर्शन अलग-अलग सब्जेक्ट के आ रहे हैं आप उन पर भी अपना ध्यान केंद्रित कर सके, जिससे आसानी होगी आपको ये पकड़ने में कि किन-किन थ्योरेटिकल पोर्शन से क्वेश्चंस पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी रहती है।
ठीक है। So that is it with today's current affairs video. I hope आपको आज के सारे टॉपिक, सारे जो न्यूज़ है वो समझ में आए होगी। मिलते हैं अगले हफ्ते। Thank you so much.